भारत और श्रीलंका के बीच 5 मैचों की ओडीआई सीरीज चल रही है, जिसके पहले मैच में टीम India ने श्रीलंका को 9 विकेट से हरा दिया था। अब दूसरा वनडे Pallekele मैदान पर खेला जा रहा है, जहां भारत ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। इस मैच में टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी श्रीलंका की टीम ने 50 ओवर में 8 विकेट खोकर 236 रन बनाए। श्रीलंका की तरफ से पारी की शुरुआत करने उतरे डिकवेला और गुनालितका ने टीम को ठीक-ठाक शुरुआत दी। दोनों ने पहले विकेट के लिए 46 गेंदों पर 41 रन जोड़े। श्रीलंका को पहला झटका Jasprit Bumrah ने डिकवेला को आउट करके दिया। डिकवेला 31 रन बनाकर आउट हुए। उसके बाद गुनातिलका और मेंडिस भी जल्द ही आउट होकर पवेलियन लौट गए। कप्तान उपुल थरंगा इस बार भी कुछ खास नहीं कर सके और मात्र 9 रन बनाकर हार्दिक पांड्या की गेंद पर विराट कोहली को कैच थमा बैठे। श्रीलंका की ओर से श्रीवर्धना ने कपुगेदरा के साथ मिलकर टीम के स्कोर को 200 के पार पहुंचाया, जिन्होंने 58 रनों की पारी खेली। टीम India की तरफ से सबसे सफल गेंदबाज Jasprit Bumrah रहे, जिन्होंने 10 ओवर में 43 रन देकर 4 विकेट अपने नाम किए। वहीं चाहल को भी 2 सफलताएं हाथ लगीं। Cricket के ऐसे और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।